आप जबी भी कोई भी चीज खरीदते है घर के लिए तो हमेशा उसके साथ आपने एक instructional manual देखा होगा जिसमें do's and don'ts लिखे हुए है सवाल क्या आपके पास पैसो का कोई instructional manual है कि उसका उपियो कैसे करना और कैसे नहीं करना हाई फ्रेंड्स आप सिने देसाई life coach, business coach मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि आप अपने पैसो को किस तरह से treat करते है चली मुझे बताईए अभी आपकी जेब में कितना पैसा है आपके wallet purse में कितना पैसा है अगर आप मुझे ये जवाब दे पाए तो दो संभावनाई है पहला आपने पैसा गिना हुआ है इसलिए आपको पता है कि कितना है या फिर फिलाल आपकी जेब में कुछ भी नहीं है इसलिए आपको पता है कि कितना है मगर मैं यह कहता हूँ कि हर सुभा जब आप घर से बाहर निकले तो अपने पैसो को गिन कर निकल लिए आपको एक्जाटली पता होना चाहिए कि आपके जेब में, आपके पोर्स, आपके वालेट में कितना पैसा है क्योंकि अगर आप पैसा कमाना चाहते है तो आपका फोकस आपके पैसो पर होना बहुत ही ज़ादा जरूरी है चलिए, यहाँ पर मैं आपको एक मनी योगा कराना चाहता हूँ आपने स्वामी रामदेव बाबा के योगा को जरूर देखा होगा, आईए मैं आपको मनी योगा देना चाहता हूँ कि जिससे आपके लाइफ में बहुत ज़ादा पैसा आ सकता है तैयार है, मेरे साथ इस वीडियो में आपको करना है आपको अपने राइट हैंड को इस तरह से उपर रखना है, चेहरे की और फेस करते हुए अपने लेफ्ट हैंड को इस तरह से नीचे रखना है, करते जाएए, सोचिये मत ठीक है और इस तरह से नीचे रखते हुए अपनी गर्दन को लेफ्ट सेड पर जुका कर रखना है और इस पोजीशन में रहना है, आप कमफर्टेबल है ना? और वाइट देन, बस तो मैं जा रहा हूँ, आपको आदे गंटे ऐसे ही बैटना है फ्रेंड्स, मैं कहना यह चाह रहा हूँ, कि अगर मैं आपको इस तरह से आदे गंटे बिठाओ तो आप अगली बार मेरे प्रोग्राम में आना चाहेंगे नहीं, क्योंकि आप बहुत अनकमफर्टेबल बैठ रहे है बस एग्जाक्ली वैसे, आपको नहीं लगता कि आपकी जेब में, आपके वालेट में जो पैसा है वो एग्जाक्ली कुछ ऐसे ही अनकमफर्टेबल पोजेशन में है लोग पैसो को ऐसा ऐसा फोल्ड करकर के कोने में रखते है कि जहां पर पैसे कभी कमफर्टेबल रहे नहीं सकते फ्रेंड्स, पैसो को हमने कुबेर का और मा लक्षमी का रूप माना है अब सोचिए लक्षमी जी जहां पर कमफर्टेबल रह नहीं सकते क्या वहाँ पर वो वापिस आना पसंद करेंगे और इसलिए आज मैं आपको कहना चाहता हूँ कि अपने पैसो को टोटली अच्छे से और्गिनाइस करके रखिए पहले तो अगर आप कोई वालेट का इस्तमाल ना करते हो तो उसे करना शुरू कीजिए फिर सीकोंस में दो हजार, पांसो, दोसो, सो इस तरह से अपनी नोट्स को और्गिनाइस्ट रखिए पुरा खुला रखिए अगर पॉसिबल है तो और कभी भी कोई भी दूसरा कागस, विजिटिंग कार या बिल जो है उसे पैसो के साथ में ना रखिए पैसा अलग है, कागस अलग है एक बार, पैसे और कागस की बीच में थोड़ी बहस होगे कागस कहता है, भई तुम भी तो एक कागस ही हो पैसो ने जवाब दिया, हाँ, मैं भी एक कागस हूँ लेकिन मैंने आज दिन तक डस्ट मिन नहीं देखा है दोस्तों, आप है ना, जिस तरह से एक फोटो फ्रेम जो आपके फैमिली की है जो आपके बेडरूम में लगी है, उसे अलग ट्रीट करते है और वो ही फोटो फ्रेम जो आपके मंदर में भगवान की है उसे अलग ट्रीट करते है, चाहे दोनों फोटो फ्रेम ही क्यों न हो बस एक रूल याद रखिएगा, पैसा चाहे कागस ही क्यों न हो बट दोनों की वैल्यू हमारे लिए बहुत अलग है और इसलिए उसे वालेट और पर्स में भी अलग रखना जरूरी है और उसका उपियो कभी भी लिखने के लिए ना किया जाए कुछ लोग दांतों से कच्रा निकालने के लिए भी पैसो की करंसी नोट का इस्तमाल करते हैं जो कभी नहीं करना चीए एक रूल याद रखिएगा आप पैसो को जितना इज़त और मान देंगे उतना ही पैसा आपकी जिन्दगी में मल्टिप्लाए होकर के वापिस आने वाला है फ्रेंड्स मेरे फादर उन्होंने जीरो से शुरू किया लेकिन वो अपनी लाइफ में बहुत सक्सेस्फुल हुए दस रूम का घर बनाया बड़ी फैक्टरी बनाया मगर अगर आप कभी उनसे पूछेंगे कि उनकी जेब में कितना पैसा है उनको पता ही नहीं होगा उनको तो ज्यादा तर समय ये तक नहीं पता था जानता हूँ कि अगर आप पैसो को इज़त ना दे तो पैसा आपके जीवन में वापस नहीं आने वाला है और इसलिए जब हम धनतेरस पर पैसो की पूजा करते हैं धन की पूजा करते हैं वो चीज़ आप हर दिन कर सकते हैं पैसो को हर दिन सुभा काउंट करके निकल लिए उसे हमेशा और्गिनाइस्ट करके रखिए वालेट या पर्स में कागस के साथ उसे मिक्स ना करें ज्यादा फोल्ड करके ना रखें और सबसे इंपॉर्टन एक मैजिक फॉर्मिला जबी भी आप पैसा दे रहे हैं तब राइट हैंड से दीजिए और जब ले रहे हैं तब लेफ्ट हैंड से लीजिए खास करके जब आप पैसा दे तब आपको मन में बोलना है कि ये पैसा मल्टिप्लाइ होकर मेरी जिंदगी में वापिस आने वाला है मन में बोलना है जोड से ना बोलिएगा वरना सामनेवल अडर जाएगा और जब आप पैसा रिसीफ कर रहे है तब आपको मन में कहना है येस पैसा मल्टिप्लाइ होके वापिस आ रहा है ये आपके सबखांचिस माइंड का प्रोग्रामिंग करना शुरू करेगा जिससे जबी भी आप पैसा देंगे तो आपको देने में संकोच नहीं होगा क्योंकि आपको पता है कि वो पैसा मल्टिप्लाइ होकर आने वाला है और जबी भी पैसा आ रहा है तब आप खुश है पॉजिटिव है कि हाँ वो पैसा मल्टिप्लाइ होकर आ रहा है ये सिंपल स मैजिक फॉर्मिला जिनोंने भी मेरे प्रोग्राम के बाद फॉलो किया है मैंने हमेशा उनके जीवन में बहुत ज्यादा सम्रिधी देखी है आज से आप इसे अपनाना शुरू कीजिए इस वीडियो को शेर कर दीजिए अपने सारे ग्रुप्स और फ्रेंड्स के साथ कि जि दिस्क्रिप्शन में जो लिंक है वहाँ पर जा करके उसे बाई कर सकते हैं और ऐसे सारे सीक्रिट्स एक साथ सीख सकते हैं कल एक और वीडियो के साथ मैं आपको वापस मिल रहा हूँ